दिग्रस शहर के दिग्रस पुसद बाईपास पर
शनिवार दोपहर करीब 12 बजे।
परभनी से चंद्रपुर जा रही एसटी बस से टकराकर एक ही बाइक पर सवार दो युवकों की जगह पर ही मौत हो गई। वहीं इसी हादसे में सामने से बाइक पर आ रहे अन्य तीन लोग भी बस की चपेट में आने से बुरी तरह जख्मी हुए हैं। पेश है इस दर्दनाक सड़क हादसे की ये खास रिपोर्ट।
दिग्रस शहर के दिग्रस पुसद बाईपास रोड पर शनिवार की दोपहर करीब 12 बजे भीषण सड़क दुर्घटना में दो युवाओं की जगह पर ही मौत हो गई। परभनी से चंद्रपुर जा रही एसटी बस की चपेट में आने से एक ही बाइक पर सवार दो युवकों ने जहां जगह पर ही दम तोड़ दिया, वहीं इसी हादसे में अन्य एक बाइक सवार भी बुरी तरह से जख्मी हुआ है। शनिवार का दिन दिग्रस शहर वासियों के लिए मानो बेहद मनहूस साबित हुआ। दिग्रस पुसद बाईपास पर बस की चपेट में आने से जहां बाइक सवार रवि रमेश पुंडे और पवन मुंशीराम गावंडे नामक 18 से 19 साल के दो युवाओं ने जगह पर ही दम तोड़ दिया। इसी हादसे में बस के नीचे आए अन्य बाइक सवार का नाम केशव चौहान बताया जा रहा है, जिसे गंभीर चोटें आने से उसे उपचार के लिए यवतमाल गवर्नमेंट मेडिकल अस्पताल भेजा गया है। बहरहाल प्राप्त जानकारी के अनुसार रवि पुंडे और पवन गावंडे वाईगौड़ गांव से राशन लेकर देवनगर स्थित अपने घर जा रहे थे। ऐसे में पुसद बाईपास के मोड़ से तेज रफ्तार से गुजर रही परभनी डिपो की बस की चपेट में आने से पलक झपकते ही ये दुर्घटना घटी। इस दुर्घटना में बस ड्राइवर को कुछ समझ आता तब तक देर हो चुकी थी और संतुलन बिगड़ने से बस लड़खड़ाई और जिस वजह से सामने से आ रही एक बाइक पर सवार शख्स भी इस हादसे में बुरी तरह जख्मी हो गया। उस शख्स को उपचार के लिए यवतमाल के मेडिकल अस्पताल में भेजा गया है। बहरहाल इधर घटना का पता चलते ही दिग्रस पुलिस थाने के पुलिस निरीक्षक सोनाजी आमले अपने दल बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे और रवि पुंडे पवन गावंडे को एम्बुलेंस से सरकारी अस्पताल पहुंचाया गया, जहां जांच पड़ताल के बाद डॉक्टरों ने उनके मौत की पुष्टि की, जिसके बाद शवों को पोस्टमार्टम के लिए ग्रामीण अस्पताल के शव विच्छेदन कक्ष भेजा गया। इस दौरान सरकारी अस्पताल में बड़ी संख्या में मृतकों के रिश्तेदार, दोस्तों और परिसर वासियों की भीड़ उमड़ आई थी। पोस्टमार्टम के बाद दोपहर में मृतकों के शव को उनके परिजनों को सुपुर्द किया गया। मालूम हो कि मृतक रवि पुंडे और पवन गावंडे की मौत से न सिर्फ देवनगर बल्कि शहर भर में शोक लहर व्याप्त है। अफसोस इस बात का है कि मृतक रवि पुंडे का भारतीय सेना में शामिल होने का ख्वाब था। वह आर्मी अफसर बनकर देश की सेवा करना चाहता था, लेकिन अफसोस कि इन युवाओं के ख्वाब अधूरे ही रह गए। शायद नियति को कुछ और ही मंजूर था। दिग्रस से INBCN news के लिए जुबैर खान की रिपोर्ट।